हमें 5 स्टार एसी लेना चाहिए या 3 स्टार एसी लेना चाहिए, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना है कि जो हमारी ये 5 स्टार की और 3 स्टार की रेटिंग होती है, ये आखिर देता कौन है। तो जो हमारी ये 5 स्टार और 3 स्टार की रेटिंग होती है, इसे हमें बीई प्रोवाइड करवाता है। बीईई का मतलब होता है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। ये एक गवर्नमेंट एजेंसी होती है जो कि सभी इलेक्ट्रिकल उपकरण को सिंगल स्टार से 5 स्टार की जो रेटिंग है वो देती है। अब बात करें 5 स्टार एसी की, तो जो हमारा 5 स्टार का एसी है वो हमारे 3 स्टार एसी के मुकाबले कूलिंग ज्यादा करता है। इसके साथ ही जो ये एनर्जी की कंजप्शन करता है वो एनर्जी की कंजप्शन भी कम करता है। जो 5 स्टार का एसी होता है वो लगभग 3 स्टार एसी के मुकाबले 20% के आसपास तक जो एनर्जी है वो कम कंज्यूम करता है। लेकिन जो हमारी कूलिंग होती है वो सिर्फ स्टार रेटिंग के ऊपर ही डिपेंड नहीं करती, ये और भी बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे हमारा रूम कितना बड़ा है, हमारे रूम के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आ रही है या नहीं आ रही है, हमारे रूम में खिड़कियां कितनी है, हमारा जो रूम है उसकी इंसुलेशन कैसी है। ये कुछ ऐसे फैक्टर होते हैं जिनके ऊपर जो हमारा रूम है उसकी कूलिंग डिपेंड करती है। यानी हमारा जो यहाँ पे एसी लगा है वो कितनी ठंडक यहाँ पे पैदा करेगा, वो इन सब फैक्टर के ऊपर डिपेंड करती है। तो अब चलते हैं कि हमारे लिए 5 स्टार एसी बढ़िया रहता है या 3 स्टार एसी बढ़िया रहता है। तो देखिए, अगर आपको एसी ऐसी जगह पे लगाना है कि वो एसी साल के ज्यादातर दिन चलता रहे, तो ऐसी कंडीशन में आपको बेझिझक 5 स्टार एसी ले लेना चाहिए। लेकिन अगर आपका एसी ऐसी जगह पे लगा है कि आपको वहां पे 3-4 महीने और उन 3-4 महीनों में भी सिर्फ दिन में या फिर रात में कुछ समय ही एसी चलता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको 3 स्टार एसी ही लेना चाहिए। क्योंकि हमारा 5 स्टार और 3 स्टार का जो एसी है, इन दोनों के बीच में जो प्राइस कंपैरिजन देखें, जो प्राइस का डिफरेंस है वो अगर हम देखें तो वो बहुत ही ज्यादा होता है। लगभग 7 से 8 हजार का जो डिफरेंस है वो हमें देखने को मिलता है। जबकि जो हम एसी यूज कर रहे हैं वहां पे जो हमारी एनर्जी की जो कंजप्शन होने वाली है, यानी जो हमारा बिल आने वाला है, वो अगर हम 3-4 चार महीने यूज कर रहे हैं और दिन के ज्यादातर टाइम हमारा एसी ऑफ ही रहता है, तो वैसे ही हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो बहुत ही कम कंज्यूम होने वाली है। तो इसका आप लास्ट में फाइनल कंक्लूजन निकाल के देखेंगे तो जो हमारा 3 स्टार का एसी है वो कम समय चलता है, तो वो वैसे ही कम एनर्जी लेने वाला है। तो ऐसे में हम महंगा एसी लेके करेंगे भी क्या, तो इस कंडीशन में हमें 5 स्टार एसी लेने में पैसों का ही नुकसान होने वाला है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको 5 स्टार एसी लेना चाहिए या 3 स्टार एसी लेना चाहिए। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो आप इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, इसको लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ऐसी ही और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी लेफ्ट वाली वीडियो देख सकते हैं और राइट वाली वीडियो देख सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।